सब्सक्राइब कीजी मेरे चैनल को और एक घंटा वाला बटम जरूर दबाईए जिससे आप मेरे आने वाली नई वीडियो को देख सकें हाई दोस्तों कैसे आप लोग दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाईल से वायरस को कैसे निकालेंगे आपको अपने मोबाईल में किसी भी अप्लिकेशन को स्टॉल नहीं करना है जब भी आपके मोबाईल में वारस आएगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जिससे आपको पता चल जाएगा और आप उसको बहुत यह असानी से हटा सकते हैं चलिए दोस्तों आपको बता देता हूँ कि वह सेटिंग कौनसी है और आप उसको कैसे करेंगे तो सबसे पहले आपको अपने सेटिंग में चले जाना है अब दोस्तों आपको स्कॉल करके नीचे जाना है आपको यहाँ पर एक अप्सशन मिल जाएगा गूगल का सायद आपको mobile में google account करके हो लेकिन जरूर होगा तो आपको simply इसको open कर लेना है अब आपको यहापे बहुत सारे option मिल जाएंगे तो आपको scroll करके नीचे जाना है यहापे आपको एक option मिल जाएगा security का तो मैं इस पर click कर देता हूँ अब फिर आपको यहापे कुछ option मिल जाएंगे तो आपको यहापे नीचे एक option दिख रहा होगा Google Play Put Up तो आपको इस पर click कर देना है अब दोस्तों आपको यहापे कुछ option मिल जाएंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर आप इसको on कर देते हैं तो यह regular आपके application को check करेगा अगर उसमें कुछ वारस मिलता है तो आपको notification देदेगा अब दोस्तों आपको नीचे दो option मिल जाएंगे तो आप इसको on कर दीजिए तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि on हो गया अब अगर हमारे mobile में कुछ भी वारस आएगा तो यह अमको notification से सूचीट कर देगा आपके mobile में वारस आचुका है और आप उसको remove कर सकते हैं और दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर शाही का निशान दिया हुआ है इसका मतलब अभी मेरे mobile में एक वारस नहीं है तो इस तरह से आपको एक setting करना है उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि आपको mobile में कितना वारस है तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आई है तो like कीजिए, share कीजिए अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो subscribe भी कीजिए तो ठीका दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में